हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत सिंह आज आपको बताऊंगा ms office के ओवरव्यू में। ये हमारा ms office का कोर्स word का चलने वाला है, यहाँ पर आप word को बेसिक से एडवांस सीख सकते हैं हमारे इस चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट। तो हम करते हैं स्टार्ट। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये आ चुके हैं हम word के पेज पर। ये हमारा word ओपन हो चुका है 2019। ये हमारा ऑफिस 2019 है। ये है हमारा word, ये हमारा यूजर है अजीत सिंह। ये हमारा word का होम है। इस side new, open, account, feedback, options. तो हम होम पे देख सकते हैं ये हमारे पास ब्लैंक डॉक्यूमेंट है। ये कुछ टेम्पलेट दिए हैं हमें यहाँ पर। ये हमारे रिसेंट कुछ डॉक्यूमेंट्स मैंने बनाया उसका है। तो आप यहाँ पर मोर टैबलेट देख सकते हैं, यहाँ से भी देख सकते हैं, नहीं तो आप होम पे जाके न्यू पे आके यहाँ से भी आप टैबलेट देख सकते हैं। आप यहाँ से ब्लैंक टैबलेट ले सकते हैं। तो ये हमारी ब्लैंक टैबलेट टेम्पलेट आ चुकी है, सॉरी। आप यहाँ से फिर से जाएंगे तो यहाँ पर कुछ भी टाइप कर सकते हैं। आप यहाँ फाइल पर जाएंगे और यहाँ न्यू पर, तो आप यहाँ न्यू से कुछ भी लिख सकते हैं। आपको यहाँ पर टेम्पलेट मिल जाएंगे बहुत सारी, जिन्हें आप यूज कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट करने में, जिन्हें आप यूज करके बहुत ही अच्छे word पर आप अपना रिज्यूम बना सकते हैं, कोई डॉक्यूमेंट उसे बना सकते हैं। और इसके अंदर आप ओपन फाइल्स कर सकते हैं, कोई भी फाइल जिसे आपने बनाई हो तो मैं इसे ओपन कर सकता हूँ यहाँ से। तो ये हमारी ओपन हो चुकी है files. Hacking coding learning institute है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इसको हम करते हैं एग्जीक्यूट। यहाँ से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करना है तो आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। इन सब के बारे में हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे इस वीडियो आगे की वीडियो में। यहाँ से हम अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव कर सकते हैं, कहाँ पर करना है, वन ड्राइव में करना है, this PC पे करना है, किसी फोल्डर के अंदर करना है, डेस्कटॉप पे करना है। यहाँ से हम सेव एज कर सकते हैं। यहाँ से हम अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव का ऑप्शन आ रहा है, सॉरी, यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को शेयर कर सकते हैं।
शेयर कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को पीडीएफ में, उसका फाइल टाइप चेंज कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं हम यहाँ से, डोंट सेव। तो ये हमारा word जो है वो डॉक्यूमेंट उस पर ओपन था, क्लोज हो चुका है। तो हम दोबारा से word को ओपन करते हैं और फंक्शंस के बारे में जानते हैं। ये हमारा word ओपन हो चुका है। अब हम यहाँ पर देखते हैं अकाउंट है, फीडबैक है, ऑप्शंस। हम चलते हैं ऑप्शंस में। तो यहाँ पर जनरल ऑप्शंस हमें दिए हैं जिनके बारे में हम देखते हैं। जनरल ऑप्शंस है, डिस्प्ले है, proofing, save, language, accessibility, advance, customize ribbon, quick access toolbar, add-ins, trust centre है। तो यहाँ पर हमें ऑप्टिमाइज फॉर बेस्ट एक्सपीरियंस है, optimize for compatibility, application registered required रहता है इसमें। तो हम यहाँ से अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। यूजर नेम है, हम यहाँ से यूजर नेम को चेंज कर सकते हैं। तो ये personalize your copy of Microsoft है। यहाँ पर हमें बैकग्राउंड कैसा रखना है उसके बारे में उसे चेंज कर सकते हैं। कलरफुल थीम रखनी है। यहाँ पर डिस्प्ले के बारे में तो आप यहाँ से जाके इन्हें चेक कर सकते हैं। जो भी ऑप्शंस आपको एनेबल करना है, डिसेबल करना है, अपने हिसाब से कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। बैक होते हैं हम यहाँ से। अब चलते हैं अकाउंट पर। तो ये हमारा अकाउंट है, यूजर इंफॉर्मेशन, यहाँ से आप साइन आउट हो सकते हैं, स्विच अकाउंट कर सकते हैं। अजीत सिंह, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फीडबैक देना चाहते हैं आप माइक्रोसॉफ्ट को, I like something, I don't like something, I have a suggestion. तो आप यहाँ से कुछ भी फीडबैक दे सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट को। मेरा नेट स्लो चल रहा है तो थोड़ा वेट कर रहा है। तो आप यहाँ से लिख के कुछ भी भेज सकते हैं। आप हैप्पी हो तो हैप्पी सबमिट कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट को। We appreciate your feedback, your comment will help us improve, thank you. तो हम यहाँ पर इसके बारे में देख चुके हैं। अब हम देखते हैं अंदर क्या क्या है। तो इस साइड जो आपको एक लाइन सी दिख रही है जूम, इससे हम अपने लाइन को जूम कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को। पहले हम इस वाली थीम को ले लेता हूँ, क्रिएट।
तो ये हमारे पास टैबलेट आ चुकी है, टेम्पलेट। तो हम इसे यहाँ से जूम कर सकते हैं और जूम कर सकते हैं, यहाँ से जूम आउट जूम इन कर सकते हैं। तो इसमें यह आपको एक लकीर दिख रही होगी बीच में डैश, तो यहाँ पर हमें हमेशा रहता है हंड्रेड परसेंट का साइज। तो आप इस फाइल में जाके आप सेव चेंज शेयर कर सकते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। होम पे जाके आपको ये ऑप्शन खुल चुके, यहाँ से आप जाके डिजाइन को फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, यहाँ से साइज चेंज कर सकते हैं अपना, यहाँ से फॉर्मेट प्रिंटर कर सकते हैं, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, यहाँ से क्रॉस कर सकते हैं। तो बहुत सारे यहाँ पर फंक्शंस दिए हैं जिन्हें हम एक एक से यूज करना सीखेंगे। यहाँ पर हम फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं, रिप्लेस, सेलेक्ट, एंडिंग। और इस साइड में आपको दिख रहा होगा पेज, हमारा एक पेज है और 244 में word लिखी है, इंग्लिश है लैंग्वेज, और एक्सेसिबिलिटी इन्वेस्टिगेट दिया है। तो यहाँ पर इंसर्ट, अब हम बात करते हैं इंसर्ट में। तो यहाँ पर कवर पेज हम लगा सकते हैं, इसके ऊपर यूज करना चाहें तो ये आ चुका है कवर पेज। हम यहाँ से कवर पेज को कोई भी यूज कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स पर कवर पेज को यूज कर सकते हैं। तो ये हमारा कवर पेज आ चुका है, तो ये हमारा कवर पेज हो जाएगा। आप यहाँ पर भी कुछ भी टाइप कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर लिखना है तो सिंपल आप जाएंगे यहाँ पर इंसर्ट में, आप यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स को लेंगे और यहाँ पर लिख सकते हैं। तो इसके अंदर आप यहाँ से पिक्चर ऐड कर सकते हैं। इस यहाँ पर टेबल है, आप यहाँ से टेबल क्रिएट कर सकते हैं। तो इंसर्ट है, design, layout, references, mailing, review, view, help, shape format, tell me what you want to do, इन सब एक एक ऑप्शंस के बारे में मैं एक पर्टिकुलर वीडियो आपको बनाऊंगा, आप उसमें जाके समझ सकते हैं। ये हमारा माइक्रोसॉफ्ट का ओवरव्यू था जिसे मैंने कंप्लीट लिए आपको समझा दिया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको।